Hello what's up everybody, my name is Nick and welcome to my YouTube channel let me flow. Guys आज के इस वीडियो में हम कुछ basic english words के बारे में बात करेंगे। इनमें कुछ phrases भी होंगी और कुछ idioms भी होंगे। तो चलिए गाइस फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहले मैं बात करूंगा I had a bruise on my leg when I fell down. यहाँ पर ब्रूश सिंपली एक नाउन है, इसका मतलब होता है किसी चोट के कारण भूरा नीला निशान या फिर गुम चोट भी बोल सकते हो आप। तो यहाँ पर इसका मतलब होगा कि जब मैं गिर गया तो मेरे पैर पर चोट के कारण भूरा नीला निशान पड़ गया या फिर मेरे पैर पर गुम चोट लग गई। नेक्स्ट मैं बात करूँगा my friend is a decent man. यहाँ पर डिसेंट एक एडजेक्टिव है, इसका मतलब होता है कोई पर्सन है वो बहुत ज़्यादा अच्छा है या फिर बहुत ज़्यादा ईमानदार है या फिर कोई चीज़ है वो उचित है। तो यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि जो मेरा दोस्त है वो बहुत ज़्यादा अच्छा और ईमानदार इंसान है। Next one is you always take decision at precise moment. यहाँ पर प्रिसाइज एक एडजेक्टिव है, इसका मतलब होता है बिल्कुल एग्जैक्ट, मतलब बिल्कुल ठीक या फिर सही। तो यहाँ पर इसका मतलब होगा कि तुम हमेशा बिल्कुल सही समय पर या फिर सही पल पर निर्णय लेते हो। नेक्स्ट मैं बात करूँगा let's leave for Nainital at the drop of a hat. यहाँ पर at the drop of a hat एक फ्रेज होती है, इसका मतलब होता है तुरंत या फिर एकदम, मतलब बिना समय गवाए। तो यहाँ पर इसका मतलब होगा चलो नैनीताल के लिए निकलते हैं तुरंत, या फिर चलो बिना समय गवाए नैनीताल के लिए निकलते हैं। नेक्स्ट मैं बात करूँगा I don't have ample time to think of it. यहाँ पर एम्पल एक एडजेक्टिव है, इसका मतलब होता है कि कुछ है जो पर्याप्त है या फिर बहुत ज़्यादा मात्रा में है। तो इसका मतलब होगा कि मुझे इसके बारे में सोचने के लिए बहुत ज़्यादा समय नहीं है या फिर पर्याप्त समय नहीं है। नेक्स्ट मैं बात करूँगा I thoroughly believe in his honesty. यहाँ पर थॉरली एक एडवर्ब है, इसका मतलब होता है पूरी तरह से या फिर अच्छी तरह से। ऑनेस्टी एक नाउन है, इसका मतलब होता है ईमानदारी या फिर किसी पर्सन की सत्यनिष्ठता। तो यहाँ पर इस लाइन का मतलब होगा कि मैं उसकी ईमानदारी पर या फिर मैं उसकी सत्यनिष्ठता पर पूरी अच्छी तरह से भरोसा करता हूँ। Next one is why did you pass a derisive comment. यहाँ पर डेराइसिव एक एडजेक्टिव है, इसको आप इस सेंस में यूज़ कर सकते हो, मतलब जब आप सोचते हो कि कोई चीज़ आपके लिए इम्पोर्टेंट नहीं है या फिर कोई चीज़ है जो आपके लिए बेकार है, तो आप उसकी मजाक बनाते हुए कुछ करते हो, आप उसकी मजाक बनाते हुए कुछ कहते हो, तो ऐसे सेंस में इसको यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर इसका सिंपली मतलब ये होगा कि आपने मजाक बनाते हुए कमेंट पास क्यों किया। Next one is children always bicker. यहाँ पर बिकर एक वर्ब है, इसका मतलब होता है to argue about unimportant things, मतलब that are not important for you. मतलब कोई चीज़ है जो आपके लिए बेकार है तो बेकार की बात पर बहस करना या फिर बेकार की बात पर झगड़ा करना।
तो यहाँ पर इसका मतलब होगा कि जो बच्चे होते हैं वो हमेशा बेकार की बातों पर झगड़ा करते हैं या फिर बेकार की बातों पर बहस करते हैं। नेक्स्ट मैं बात करूँगा I try to allure the kids with chocolates. यहाँ पर अल्योर सिंपली एक वर्ब है, इसका मतलब होता है किसी पर्सन को किसी चीज़ से लुभाना या फिर किसी पर्सन को किसी चीज़ से बहकाना। तो यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि मैंने चॉकलेट से बच्चों को बहकाने की कोशिश की या फिर लुभाने की कोशिश की। Next one is don't gulp the food without masticating. यहाँ पर गल्प एक वर्ब है, इसका मतलब होता है किसी चीज़ को निगल जाना या फिर किसी चीज़ को गटक जाना। और यहाँ पर मैस्टिकेट एक वर्ब है, इसका मतलब होता है खाने पीने की चीज़ों को दांतों से चबाना। तो यहाँ पर सिंपल इसका मतलब होगा कि खाने को बिना दांतों से चबाए गटको मत या फिर खाने को बिना दांतों से चबाए निगलो मत। Next one is shush, we are talking to each other. यहाँ पर शुश एक वर्ड है, इसका सिंपल ये मतलब होता है कि किसी से चुप होने के लिए कहना। तो यहाँ पर आप किसी से चुप होने के लिए कह रहे हो कि चुप हो जाओ, हम आपस में बातें कर रहे हैं। नेक्स्ट मैं बात करूँगा control your tongue at once. यहाँ पर एट वंस एक फ्रेज़ होती है, इसका मतलब होता है कि तुरंत या फिर झटपट, मीन्स विदाउट एनी डिले। तो यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि तुरंत अपनी जुबान को काबू करो। Next one is I don't like to go to that hotel because the food is indifferent and the service is rather slow. यहाँ पर इनडिफरेंट एक एडजेक्टिव है, इसका मतलब होता है कि कुछ है जो अच्छा नहीं है या फिर रुचि रहित है या फिर मतलब उदास है। उस बात को करने में या फिर उस बात के होने में या फिर कोई चीज़ होने में रुचि ही नहीं है। रादर यहाँ पर एक एडवर्ब है, इसका मतलब होता है काफ़ी या फिर आप बोल सकते हैं काफ़ी हद तक। तो यहाँ पर इस लाइन का सिंपली मतलब ये होगा कि मुझे उस होटल में जाना पसंद नहीं है क्योंकि वहाँ का जो खाना है वो रुचि रहित है, वो खाना अच्छा नहीं है और वहाँ की सर्विस भी है वो काफ़ी स्लो है, काफ़ी धीमी है। Next one is the Delhi police are leaving no stone unturned to maintain the laws. यहाँ पर लीव नो स्टोन अनटर्न एक ईडियम होती है, इसका मतलब होता है किसी चीज़ को करने में या फिर किसी चीज़ को पाने में खून पसीना एक कर देना या फिर पूरी जी जान लगा देना। मेंटेन सिंपली एक वर्ब है, इसका मतलब होता है किसी चीज़ को बनाए रखना या फिर किसी चीज़ को कायम रखना। तो यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि जो दिल्ली की पुलिस है वो कानून को बनाए रखने में या फिर कानून को कायम रखने में कोई कसर नहीं छोड़ रही है या फिर पूरी जी जान लगा रही है। Next one is I wasted my entire hour waiting for you. यहाँ पर एंटायर सिंपली एक एडजेक्टिव है, इसका मतलब होता है कि पूरा या फिर संपूर्ण। तो यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि मैंने तुम्हारा वेट करते हुए पूरा घंटा बर्बाद कर दिया। Next one is I try to do it in any case. यहाँ पर इन एनी केस एक फ्रेज होती है, इसका मतलब होता है हर हालात में या फिर चाहे जैसे भी। तो यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि हर हालात में मैंने इसे करने की पूरी कोशिश की या फिर चाहे जैसे भी मैंने इसे करने की कोशिश की। Next one is it's such a daring task to climb the mountains. यहाँ पर डेयरिंग सिंपली एक एडजेक्टिव है, इसका मतलब होता है साहस भरा या फिर बहादुरी भरा। तो यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि माउंटेन पर चढ़ना या फिर पहाड़ों पर चढ़ना सच में एक साहस भरा टास्क है या फिर बहादुरी भरा काम है। Next one is I fumbled key of my bike every nook and corner of my room. यहाँ पर फंबल सिंपली एक वर्ब है, इसका मतलब होता है किसी चीज़ को टटोलना या फिर जल्दीबाजी में कुछ इधर उधर ढूंढना। Every nook and corner simply एक फ्रेज होती है, इसका मतलब होता है कोने कोने में या फिर हर चप्पे चप्पे में। तो यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि, कि मैंने अपनी बाइक की चाबी को अपने कमरे के कोने कोने में या फिर चप्पे चप्पे में ढूंढा या फिर टटोला। So that's it guys for this video. Guys अगर आपने ये वीडियो यहाँ तक देख ली है तो मैं चाहता हूँ कि आप कमेंट्स में 841 टाइप करके मुझे कमेंट करके बताइए और इस वीडियो पर 300 लाइक्स कर दीजिए। Thank you so much for watching this video. I will catch you in the next video. Take care.